हेलो Anime गैंग, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं Dandadan को, जिसमें मैं उसके second arc acrobatic silky arc को कवर करूंगा, जिसके अंदर Anime के एपिसोड पाँच से लेकर सेवन तक कवर होंगे और manga के चैप्टर नाइन से लेकर चैप्टर सेवनटीन तक कवर होगा। अगर आपने इससे पहले का आर्क नहीं देखा है तो आप उसे पहले देख लें, उस वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो बिना समय को व्यर्थ करे प्रारंभ करते हैं ACROBATIC SILKY आर्क को। इस आर्क की शुरुआत होती है जहां पर केन और मोमो दोनों अपनी अपनी क्लास में चले जाते हैं, जहां क्लास में भी ये दोनों एक दूसरे के बारे में ही सोच रहे थे। जैसे ही लंच होता है दोनों एक दूसरे को ढूंढने लगते हैं, पर ये मिल नहीं पाते और थक हार कर एक जगह पर बैठ जाते हैं और दोनों ही सोचने लगते हैं कि वो उसे इग्नोर मार रहा है या मार रही है। और दोनों जैसे ही यहाँ से जाने लगते हैं वो एक दूसरे से टकरा जाते हैं और ये होता है दोनों ही एक दूसरे को देखकर खुश हो जाते हैं। बट इन लोगों को टकराते हुए या कहीं किस करते हुए मोमो की दोस्तों ने देख लिया था। मोमो की दोस्त कहती है कि तुम दोनों एक दूसरे को किस कर रहे थे। ये सुनकर दोनों एक दूसरे की बेइज्जती करने लगते हैं और कहते हैं कि वो आपस में बात नहीं करेंगे। केन को थोड़ी देर बाद रियलाइज होता है कि उसे इतना सब कुछ मोमो से नहीं कहना चाहिए था। वो टॉयलेट कर रहा होता है कि तभी वो नोटिस करता है कि उसकी प्राइवेट बॉल्स गायब हैं। केन इसके बारे में मोमो को बताने जाता है, पर मोमो उसकी एक बात नहीं सुनती और केन को यहाँ से जाने के लिए कहती है। केन दुखी मन से वहाँ से चला जाता है और अब मोमो को रियलाइज होता है कि उसे केन से ऐसा नहीं कहना चाहिए था। छुट्टी में केन एक सुंदर लड़की से टकरा जाता है। वो लड़की केन पर गुस्सा होने के बजाय उससे माफी मांगती है और प्यार से बात करती है, पर ये लड़की रियलिटी में ऐसी नहीं होती। ये केन से जानबूझकर टकराई थी ताकि वो उसका मजाक बना सके। वो लड़की अपने दोस्तों के साथ केन का मजाक बना रही थी और उसी बात को मोमो सुन लेती है। अब मोमो को आता है गुस्सा और वो अपनी पावर से एक वॉश बेसिन को उस लड़की के सिर के ऊपर गिरा देती है और केन के हाथ में हाथ डालकर उसी लड़की के सामने से गुजरती है। बाहर रास्ते पर दोनों एक दूसरे से माफी मांगते हैं। वहीं केन मोमो को बताता है कि उसके अखरोट गायब हैं। ये सुनकर मोमो की तो हंसी ही नहीं रुकती और दोनों जाते हैं ग्रैंडमा सेंटा के पास। सेंटा एक मिरर से केन के अंदर झांकती है, जहां उसे कुछ अजीब उसके अंदर महसूस होता है। सेंटा मोमो से एक डॉल और एक बर्तन में पानी लाने के लिए कहती है। मोमो ये दोनों चीजें ले आती है और सेंटा के कहने पर डॉल पर एक तालिस्मान भी चिपका देती है। सेंटा पानी में खड़े होकर केन को एक पेपर बैट से मारने लगती है और मोमो से पूछती है कि क्या उसे केन के अंदर कुछ दिखा। मोमो कहती है जब भी केन को हिट किया जाता है उसका ऑरा ब्लू हो जाता है। सेंटा मोमो से कहती है जैसे ही केन का ऑरा ब्लू हो तुम्हें उस ब्लू ऑरा को बाहर निकाल लेना है। इसके बाद जैसे ही सेंटा केन को हिट करती है मोमो तुरंत उसके ब्लू ऑरा को बाहर खींच लेती है, पर अगले ही सेकंड वो ऑरा उसके हाथ से गायब हो जाता है, जिससे मोमो घबराने लगती है। पर सेंटा शांति से उस कैट डॉल को देख रही थी जिस पर उसने तालिस्मान चिपकाई थी और एकदम से वो कैट डॉल वहाँ से भागने लगती है। ये तीनों उसका पीछा करते हैं पर कुछ नहीं होता, वो जाकर कहीं छिप जाती है। पर मोमो अपनी पावर से उसके ऑरा को डिटेक्ट कर लेती है और उसे पकड़ लेती है। मोमो कहती है कि आखिर ये है क्या। सेंटा बताती है कि ये टर्बो ग्रैनी है और ये सुनकर मोमो और कैन दोनों शॉक होते हैं क्योंकि टर्बो ग्रैनी को तो इनने मार दिया था। टर्बो ग्रैनी बताती है कि जैसे ही वो मैजिक बैरियर के अंदर आई उसने खुद को एस्ट्रल फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया था और खुद को बैरियर की लपटों से बचाने के लिए कैन की बॉडी में घुस गई। टर्बो ग्रैनी का प्लान था कि जैसे ही उसकी पावर रिकवर हो जाएगी वो उन सबको खत्म कर देगी, पर अब सिचुएशन कुछ अलग ही होती है। कैन टर्बो ग्रैनी को उसके अखरोट वापस करने के लिए कहता है, नहीं तो वो उसे मार देगा। पर टर्बो ग्रैनी कैन की धमकी को उतना ही सीरियस लेती है जितना आपके परिवार वाले आपकी बात को लेते हैं। टर्बो ग्रैनी कहती है अगर वो मर गई तो कैन को उसके अखरोट कभी नहीं मिल पाएंगे। वो कैन को एक ऑफर देती है कि अगर वो मोमो और सेंटा को मार देगा तो वो उसके अखरोट वापस कर देगी। ये सुनकर कैन खड़ा हो जाता है और अगले ही पल वो कर्स फॉर्म में आ जाता है। ये देखकर सभी शॉक हो जाते हैं क्योंकि इन्होंने तो कैन के अंदर से टर्बो ग्रैनी का कर्स हटा दिया था। सेंटा बताती है कि टर्बो ग्रैनी की सिर्फ कॉन्शियसनेस ने कैन के शरीर को छोड़ा है, उसकी पावर्स कैन के अंदर ही हैं। ये जानकर टर्बो ग्रैनी के पसीने छूटने लगते हैं। अब इसके बाद सेंटा टर्बो ग्रैनी को पीटने लगती है और कैन अपने नॉर्मल ह्यूमन फॉर्म में आ जाता है। मोमो कैन से पूछती है कि वो ट्रांसफॉर्म कैसे हो पा रहा है। कैन को इसका कोई आइडिया नहीं होता। वो कहता है जैसे ही उसे गुस्सा आया वो कर्स फॉर्म में ट्रांसफर हो गया और गुस्सा शांत होते ही वो नॉर्मल हो गया। मोमो सेंटा को रोकती है और टर्बो ग्रैनी को एक ऑफर देती है कि अगर वो कैन को उसके अखरोट वापस कर देगी तो वो उसे उसकी पावर दे देंगे। टर्बो ग्रैनी इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लेती है, पर जब मोमो उसे कैन के अखरोट मांगती है तो टर्बो ग्रैनी कहती है कि वो उससे खो गए हैं। इसके बाद टर्बो ग्रैनी, कैन और मोमो उस जगह पहुंचते हैं जहां टर्बो ग्रैनी जली थी। टर्बो ग्रैनी बताती है कि उसने कैन के अखरोटों को गोल्डन बॉल्स में ट्रांसफॉर्म कर दिया है जिसके अंदर बहुत पावरफुल लाइफ सोर्स है। टर्बो ग्रैनी कहती है कि वो बॉल्स यहीं कहीं गिरी होंगी, पर बहुत घंटे ढूंढने के बाद भी उन्हें वो बॉल्स नहीं मिलती। टर्बो ग्रैनी को लगता है कि शायद उन बॉल्स को किसी स्पिरिट ने या योकाई ने उठा लिया होगा, क्योंकि उन बॉल्स के अंदर बहुत पावरफुल लाइफ सोर्स था जिसका इस्तेमाल करके स्पिरिट्स और योकाई फिर से जिंदा हो सकते हैं। ये सुनकर कैन और मोमो को गुस्सा आ जाता है और दोनों टर्बो ग्रैनी को पीटने लगते हैं। थक हार कर ये वापस सेंटा के यहाँ जाते हैं, जहाँ सेंटा इन्हें आराम करने के लिए कहती है और अपने खबरियों से कुछ पता करने की कोशिश करती है। अगले दिन स्कूल में कैन को कुछ लड़के पकड़कर उससे मोमो के बारे में पूछते हैं। वो लड़के मोमो के कैरेक्टर के बारे में उल्टा सीधा कहते हैं, जिससे कैन को गुस्सा आ जाता है और अपने कर्स फॉर्म में आकर उस लड़के को धमकाता है कि ऐसे फालतू के रूमर्स को फैलाने की कोई जरूरत नहीं है। वो लड़का डर जाता है और कहता है उसने तो ये किसी से सुना था, वो ये सब अफवाहें नहीं फैला रहा। कैन उसे छोड़कर अपनी सीट पर जाकर बैठ जाता है। तभी उसके बैग के अंदर से टर्बो ग्रैनी बाहर निकलती है। कैन जल्दी से अपने बैग को लेकर बाथरूम की तरफ भागता है और टर्बो ग्रैनी से पूछता है कि वो वहाँ क्या कर रही है। टर्बो ग्रैनी बताती है कि सेंटा ने उसे घूमने की परमिशन दे दी है। टर्बो ग्रैनी कैन को अपनी बातों में फंसाकर उससे अपनी पावर्स लेने की कोशिश करती है, पर कैन उसके झांसे में नहीं आता। तभी उधर मोमो आ जाती है। कैन मोमो को टर्बो ग्रैनी के बारे में बताने जाता ही है कि तभी कैन मोमो की खूबसूरती को देखकर फ्लैट हो जाता है और शर्मा कर उससे दूर दूर भागने लगता है। मोमो को इससे चिढ़ होती है और वो कैन को पीटने के लिए उसके पीछे भागती है। इसी का फायदा उठाकर टर्बो ग्रैनी स्कूल में टहलने निकल जाती है। इसके बाद उस लड़की को दिखाया जाता है जिसके ऊपर मोमो ने वॉश बेसिन पटका था। इस लड़की का नाम आयरा होता है। आयरा ने ही ये अफवाहें फैलाई थी कि मोमो ऐसी लड़की है जो हर जगह मुंह मारती फिरती है। आयरा को लगता है कि मोमो एक डेविल है क्योंकि उसने उसकी पावर को देखा होता है और ये मोमो की पावर्स को आयरा ने कैन के अखरोटों की वजह से देख पाई थी क्योंकि उसके पास एक गोल्डन बॉल होती है जो कि कैन का अखरोट है। कहीं इसने इसे कैंडी समझकर मुंह में तो नहीं लिया। इसके बाद उसी रात को दिखाया जाता है जिस रात को मोमो और कैन ने टर्बो ग्रैनी को हराया था। आयरा उस वक्त उसी ट्रेन के पास से गुजर रही थी, तभी उसके पास आकर वो गोल्डन बॉल गिरती है जिसे वो उठा लेती है। आयरा को लगता है कि ये गोल्डन बॉल उसे गॉड ने दी है ताकि वो इस दुनिया की रक्षा कर सके मोमो जैसे लोगों से। आयरा अपने दोस्तों के साथ मिलकर मोमो पर एग्जॉर्सिज्म करने का प्लान करती है। एग्जॉर्सिज्म के लिए वो अपनी दोस्तों से होली बुक मंगाती है। आयरा अपने दोस्तों के साथ प्लान बना रही थी कि तभी उसे स्कूल के ग्राउंड में अजीब औरत दिखती है जो सिर्फ उसे दिखती है, उसके दोस्तों को नहीं। इधर मोमो, कैन और टर्बो ग्रैनी साथ में बैठे थे। मोमो और टर्बो ग्रैनी आपस में लड़ने लगते हैं। कैन उन्हें शांत करता है और मोमो को बताता है कि टर्बो ग्रैनी ने स्कूल में एक अजीब औरत को देखा है और कैन को ये भी लगता है कि गोल्डन बॉल को शायद किसी इंसान ने उठाया है। टर्बो ग्रैनी भी कैन की बात से एग्री करती है और बताती है कि अगर किसी इंसान ने उन गोल्डन बॉल्स को उठाया होगा तो वो अपनी स्पिरिचुअल पावर को अनलॉक कर लेगा और स्पिरिट को देख सकेगा, पर स्पिरिट्स भी उसे देख सकेंगी और शायद उस गोल्डन बॉल के लिए वो उस इंसान पर हमला भी कर सकती हैं। टर्बो ग्रैनी को लगता है कि एक गोल्डन बॉल इस स्कूल में ही किसी के पास है और वो अजीब औरत जो कि एक स्पिरिट है उस बॉल को लेने आई है और हमें पता है कि वो गोल्डन बॉल आयरा के पास है। इधर क्लास में आयरा मोमो को हराने के बारे में सोच रही थी। जैसे ही छुट्टी होती है आयरा मोमो से कहती है कि उसे उसके साथ कुछ पर्सनल बात करनी है तो वो उसके साथ चले। पहले तो मोमो घबराती है पर फिर उसके साथ चली जाती है और कैन को बाद में मिलने के लिए कहती है। कैन के बैग में से टर्बो ग्रैनी बोलती है कि यही वो लड़की है। आयरा मोमो को एक सुनसान जगह पर लेकर आती है जहां आयरा के दोस्त पहले से थे। वो मोमो के हाथों को बांधकर उस पर एग्जॉर्सिज्म परफॉर्म करने लगते हैं, पर ऑफकोर्स इसका कोई फायदा नहीं होता। मोमो अपनी पावर से आयरा के दोनों दोस्तों को उठाकर फेंक देती है। आयरा जब ये देखती है कि मोमो को होली बुक और क्रॉस से कुछ नहीं हो रहा तो वो उस गोल्डन बॉल को मोमो से चिपकाने लगती है। मोमो गोल्डन बॉल को देखकर समझ जाती है कि यही कैन का अखरोट है और तभी यहाँ कैन और टर्बो ग्रैनी आ जाते हैं। मोमो कैन से कहती है कि तुम्हारी बॉल इस लड़की के पास है, यही वो अजीब औरत है। कैन बताता है कि ये वो औरत नहीं बल्कि ये लड़की उसका टारगेट है। तभी वहाँ एक लेडी घोस्ट आ जाता है जो आयरा को पकड़ लेती है। इस लेडी घोस्ट का नाम ACROBATIC SILKY होता है। एक्रोबैटिक लेडी आयरा से कहती है कि वो उसकी मोम है। कैन कर्स फॉर्म में आकर एक्रोबैटिक लेडी पर हमला करता है, पर इस एक्रोबैटिक लेडी की स्पीड कैन से ज्यादा होती है। वो उसके हर अटैक से बच जाती है। एक्रोबैटिक लेडी बड़ी स्पीड में कैन को अपने मुंह में पकड़ लेती है और उसे इनगल्फ करने लगती है। मोमो कैन को बाहर खींचने की कोशिश करती है पर उसके हाथ बंधे थे इसलिए वो ज्यादा कुछ नहीं कर पाती और एक्रोबैटिक लेडी कैन को खा जाती है। इसके बाद वो मोमो को भी अपनी किक से दूर उड़ा देती है। एक्रोबैटिक लेडी आयरा से कहती है कि उसने उसे देखने के लिए 10 साल तक इंतजार किया और वो आयरा को उसे मॉमी कहने के लिए बोलती है, पर आयरा मॉमी कहने की वजह उसे मॉन्स्टर कहती है, जिससे उस एक्रोबेटिक लेडी को गुस्सा आ जाता है और वो आयरा को भी खा जाती है। मोमो टर्बो ग्रैनी से उसके हाथ खोलने के लिए कहती है, पर टर्बो ग्रैनी हाथ खोलती उससे पहले ही एक्रोबेटिक लेडी मोमो को अपनी सिल्की बालों से पकड़ लेती है और मोमो को उससे माफी मांगने के लिए और मॉमी बोलने के लिए कहती है, पर मोमो तो उसे गाली देने लगती है, जिससे एक्रोबेटिक लेडी को फिर से गुस्सा आ जाता है और वो मोमो को भी खा जाती है। टर्बो ग्रैनी एक्रोबेटिक लेडी से कहती है कि अगर वो बच्चों को वापस कर देगी तो वो उसे यहाँ से जिंदा जाने देगी। ये सुनकर ऑफकोर्स एक्रोबेटिक लेडी को गुस्सा आ जाता है और टर्बो ग्रैनी को खत्म करने के लिए आगे बढ़ती है, पर तभी एक्रोबेटिक लेडी के बाल जलने लगते हैं। हमें पता चलता है कि आयरा के पास जो क्रॉस था वो एक्चुअल में एक लाइटर था, जिसका इस्तेमाल करके कैन और मोमो इसके बाल जला देते हैं। अब तुम सोच रहे होंगे कि बाल इसके पेट में कैसे गए, तो जब इसने मोमो को खाया था तब कुछ बाल मोमो के गले से बंधे थे। एक्रोबेटिक लेडी को ना चाहते हुए भी अंदर से कैन, मोमो और आयरा को बाहर फेंकना पड़ता है। एक्रोबेटिक लेडी के बाल जल के घुंघराले हो जाते हैं, जिससे उसे बहुत गुस्सा आ जाता है। वो उनसे आयरा को भी वापस मांगती है। Can कर्स फॉर्म में आकर आयरा को लेकर भागने लगता है और मोमो भी भागने लगती है, क्योंकि एक्रोबेटिक लेडी इस बार इन्हें खत्म करने के लिए हमला कर रही थी। मोमो को तो वो आसानी से दबोच लेती है, पर कैन को पकड़ने में उसे काफी दौड़ भाग करनी पड़ती है। एक्रोबेटिक लेडी आयरा को खुद का पार्ट बनाने के लिए उसे पूरे तरीके से चबाने का डिसाइड करती है, मतलब चबा चबा के खाने का। पर जैसे ही वो उसे खाने जाती है वो सडनली स्टॉप हो जाती है। एक्रोबेटिक लेडी पीछे देखती है जहां उसके बाल बुरी तरीके से फंस गए थे। कैन और मोमो भी खुद को संभाल कर खड़े हो जाते हैं। एक्रोबेटिक लेडी खुद को आजाद करने के लिए उस जगह को तोड़ने लगती है और वो छूट भी जाती है, पर जैसे ही वो इनको खत्म करने के लिए आगे बढ़ती है, कैन कर्स फॉर्म में आकर उसके पेट में एक जोरदार हेडबट देता है, जिससे उसकी हालत बहुत बुरी हो जाती है। टर्बो ग्रैनी कहती है अब कुछ समय के लिए ये एक्रोबेटिक लेडी अपनी पावर यूज नहीं कर पाएगी। ये तीनों आयरा के पास जाते हैं। टर्बो ग्रैनी आयरा की पॉकेट से बॉल को निकाल कर कैन को दे देती है और फिर बताती है कि ये लड़की मर चुकी है। कैन और मोमो को यकीन नहीं होता, पर जब वो चेक करते हैं तो सचमुच आयरा मर चुकी थी। टर्बो ग्रैनी कहती है कि जब कोई योकाई किसी इंसान को खाता है तो वो मर जाता है। तुम दोनों इसलिए बच पाए क्योंकि तुम में से एक के पास पैरानॉर्मल एबिलिटीज थी और एक के पास मेरी पावर्स। कैन और मोमो सीपीआर और कार्डिक मसाज से आयरा को जिंदा करने की कोशिश करते हैं, पर इससे कुछ नहीं होता। तभी एक्रोबेटिक लेडी यहाँ आ जाती है जो आयरा को वापस जिंदा करने के लिए खुद का ऑरा देने का डिसाइड करती है, पर मोमो और केन को उस पर रद्दी भर भी भरोसा नहीं होता। मोमो कहती है, तुम सिर्फ उसे खाना चाहती हो। ये सुनकर एक्रोबेटिक लेडी खुद के जबड़े को ही तोड़ देती है और एक बीम को उठाकर कहती है, अगर मैंने कुछ भी किया तो तुम मेरे सिर को कुचल सकते हो। टर्बो ग्रैनी कहती है, बिना ऑरा के ये लड़की ऐसे ही पड़ी रहेगी। मोमो कैन को चौकन्ना रहने के लिए कहती है और खुद एक्रोबेटिक लेडी के ऑरा को आयरा में डालने लगती है। मोमो जैसे ही एक्रोबेटिक लेडी के ऑरा को टच करती है, उसे उसका ह्यूमन पास्ट दिखने लगता है, जो कि काफी दुख भरा था। एक्रोबेटिक लेडी काफी गरीब थी, वो अपनी बच्ची का ख्याल रखने के लिए चार चार जॉब करती थी। अब यहाँ पर इसके हस्बैंड के बारे में नहीं बताया गया। एक्रोबेटिक लेडी अपनी लड़की से बहुत प्यार करती थी, उसके लिए वही उसके जीने का सहारा था। वो अपनी बच्ची के लिए एक ड्रेस खरीदना चाहती थी, जिसके लिए वो पैसे भी इकट्ठे कर रही थी। पर एक दिन ऑल ऑफ अ सडन कुछ गुंडे आकर एक्रोबेटिक लेडी के अपार्टमेंट में घुस जाते हैं और उसे काफी मारते हैं। फिर उसकी बच्ची और सभी पैसों को लेकर वहां से चले जाते हैं। एक्रोबेटिक लेडी उनका पीछा करती है, पर इसका कुछ फायदा नहीं होता, वो गुंडे वहां से भाग जाते हैं। इस हादसे को एक्रोबेटिक लेडी नहीं झेल पाती और सुसाइड कर लेती है। मरने के बाद एक्रोबेटिक लेडी घोस्ट बन जाती है, जहां एक दिन आयरा उसे अपनी माँ समझकर मॉम बुलाती है। आयरा के डैडी आकर उसे वहां से ले जाते हैं और उसे बताते हैं कि उसकी मॉम काफी दूर गई हैं, उन्हें आने में टाइम लगेगा। पर रियलिटी ये होती है कि आयरा की मॉम की डेथ हो गई थी। एक्रोबेटिक लेडी को आयरा को देखकर उसकी बच्ची की याद आती है, तो वो डिसाइड करती है कि वो आयरा की रक्षा करेगी। ये सब जानकर मोमो रोने लगती है, पर तभी आयरा जिंदा हो जाती है। उसे भी एक्रोबेटिक लेडी के बारे में सब पता चल गया था, वो भी रोने लगती है। तभी मोमो नोटिस करती है कि एक्रोबेटिक लेडी टूट कर बिखर रही है, वो आफ्टर लाइफ में नहीं जा रही। टर्बो ग्रैनी बताती है ये उसी की इच्छा है कि वो आफ्टर लाइफ में नहीं जाना चाहती और अगर ऐसा हुआ तो उसका एग्जिस्टेंस पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। एक्रोबेटिक लेडी आयरा से माफी मांगती है कि वो उसे प्रोटेक्ट करना चाहती थी, पर उसने खुद उसे दर्द पहुंचाया। वो एक माँ नहीं मॉन्स्टर है। पर तभी आयरा जाकर उसे गले लग जाती है और कहती है आई लव यू मदर। ये सुनते ही एक्रोबेटिक लेडी आफ्टर लाइफ या कहीं हेवन में चली जाती है। और इसी के साथ एंड होता है एक्रोबेटिक सिल्की आर्क का। कमेंट्स में बताना आपको ये आर्क कैसा लगा, पहले आर्क से ये वाला आर्क बेटर था या नहीं, कमेंट्स में जरूर बताना। एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट आर्क में।